आम पन्ना बनाने में बहुत आसान है, स्वाद का बहुत लगता है और इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, ज़्यादा बना करके। तो फिर देर क्यों करते हैं, बना ही लेते हैं इसको। तो सबसे पहले कुकर में थोड़ा सा पानी डालिएगा, उसके बाद एक कटोरी रखिएगा, उसके बाद कटोरी में भी थोड़ा पानी डालिएगा और उसके बाद इस पर कोई भी अगर आपके पास जाली है, प्लेट है, रखिए और उसके ऊपर आम रखिए, अच्छे से साफ़ करके रखिएगा और उसके बाद ढक्कन लगाकर आपको यहाँ पे दो सीटी लगानी है कुकर की और जब सीटी लग जाए उसके बाद कुकर खोलिए और आम हमारे यहाँ पे स्टीम हो चुके हैं, बढ़िया निकालिएगा। और उसके बाद आपको ऊपर से इस तरह से ये हटाना है और उसके बाद छिलके उतारने हैं इसके और उसके बाद गुठली के ऊपर से जो भी आम है ना उसको निकाल के रख लेंगे। अब मिक्सी का जार लेंगे, उसके अंदर सारा आम जो हमने निकाला था वो डालना है। एक हरी मिर्च डालेंगे और इसमें डालेंगे पुदीना, अच्छे से साफ करके पुदीना डालिएगा। थोड़ा सा सेंधा नमक और थोड़ी सी काली मिर्च, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, और भुना हुआ जीरा पाउडर। अगर एक कटोरी आम का पल्प है तो फिर आप एक कटोरी ही चीनी ऐड करना है इसके अंदर। अब इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे, मुश्किल से आधा गिलास पानी, और उसके बाद इसको आपको पीसना है अच्छे से। जब ये पिस जाएगा उसके बाद ग्लास में डालिए बर्फ़, थोड़ा सा पुदीना, थोड़ा सा डालेंगे जो मिक्सचर तैयार किया था वो, और ठंडा ठंडा पानी डाल के मिक्स करके एंजॉय कीजिए। इसको दूसरे तरह से भी बना सकते हैं, इसी तरह से करना है, बस इसके अंदर हम डालेंगे सोडा। मेरे बच्चों को सोडा डाल के पसंद है तो मैं उनके लिए इस तरह से बना रही हूँ। आपको दोनों में से जैसे पसंद है आप बना करके पी सकते हैं। आप साल भर के लिए इसे स्टोर भी कर सकते हैं। जिसमें हम बर्फ़ जमाते हैं ना उसमें आपको डालना है और उसके बाद आप इसे बर्फ़ जमा करके रख दीजिए, साल भर भी ख़राब नहीं होगा। जब आपका मन हो तब आप इंजॉय कर सकते हैं। तो फिर बनाइए और स्टोर कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।